नमस्कार आप देख रहे हैं टीपीवी नियूज मैं हूँ आपके साथ राजुनंद नीशर्मा बुलिटिन के शुरुवात करते हैं आज की बड़ी खबरों के साथ अलवर के सरिस्का के बाद अब अलवर शहर के नस्दी गणेश गवाडी के पहाडों में आग लगने का मामला सामने आया है आग लगातार विग्राल रूप ले रही है मामले की जानकारे मिलते ही वन विभाग की टीम आग बुजाने में जुट गई लेकिन आग पहाड़ी के उपरी हिस्से में लगी है इसलिए फायर ब्रिगेड की गाड़ी वहां तक नहीं पहुँच पा रही हाला कि फायर लाइन और सिलेंडरों की मदद से आग बुजाने की प्रयास किये जा रहे है बीलवाडा के मांडल के थाना परिसर में शांती समीती की बैठक का आयोजन क्या गया बैठक में आगामित योहार अमबेडगर जैन्ती, हनुमान जैन्ती और ईद को लेकर कजबे के वरिष्ट जनों और शांती समीती के सदस्यों से चर्चा की गई साथी आगामित योहार शांती पूर्ण तरीके से मनाने की अपील भी की गई, इस दोरान जिला कलेक्टर आशीश मोधी और पुलिस दिक्षक सिधार्च सिद्धू सहिद का इस सदस्यों मौजूद रहे आगर के सब लोगों ने वाटा की, लोगों ने अपनी बात रखी और सभी लोगों ने आश्वस्त किया है कि सभी तैवारों को उस शांती पूर्ण तरीके से मनाया जाएगा भूंदी के हिंडोली में राज्यमंत्री अशोक चांदिना ने पंचायत समीती में जंसुनवाई का आयो जुन किया मंत्री के जंसुनवाई के चलते ग्रामिन अपनी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंची मैं जंसुनवाई में समस्याओं का अमबार लग गया बिजली, पानी, सडक, सहीत, जमीन, बकाया, वेतन, ट्रांसफर से टुड़े मामले जंसनवाई में सामने आए साथी इस दोरान राज्यमंत्री ने BCMO जगवीर सिंग को अस्पताल परिसर में बनी धर्मशाला से BCMO कारले हटाने और धर्मशाला को जंता को सुपूर्ट करने के निर्देश दिये खबर अतनगट से है जहां पुलिस्ताने में अखिल भारत हिंदो युवा मोच्चा की कारिकरताओं ने नगरपालिका पर पट्टे वित्रण में भेद भाव और पालिका यू द्वारा मीडिय कर्मी के साथ बचसलू की कारोप लगाते हुए मुख्यमंद्री के नाम जिला कलेक्टर सिदार्ट सिहाक को ग्यापन सौपा आपको बता दे कि एक मीडिय कर्मी ने उपकरन अधिकारी से सवाल किया तो पालिका यू शहदेव चारण मीडिय कर्मी पर आग बबुला हो गए और बचसलू की करने की कोशिश की ग्यापन में लिखा है कि समाज के 34 स्थम मीडिय के साथ बचसलू की कतई बरदाश नहीं की जाएगी और जिनकी फाइड नगरपालिका में पैंडिंग है उसको तुरंद पटा जारी किया जाएगा मैं तंदिकिशो और कंडोई जिल्ला मास सचीव अखिल बारत नगरपालिका में मीटिंग के दोरान हमारे संखन की पदा जिकारी सुचिला इंदार जोरा जास्तान सरकार दोरा चलाई जा रहे पटा अभियान के अंतरगर पक्षपार्पूर्ण रविया पनाने के वज़ में स्रीमान से बारता लाप की कि सर यहां अपने निजी आदमियों के पटे बना रहे जायरे हैं जबकि अन्य लोग सिकाइट कर रहे हैं कि हमें पटे के बदले पैसों की डिमांड की जा रही है तो एजीम साब ने हमारे पद के संटन के पदा दिकारी को यह कहा कि आप एसी बीसे शिकाइट कीजिए इसी दौरान वहाहां ख़ड़े एक पत्रकार मोगदे ने एजीम साब से तिखिस वाल किये तब वहाहां बेठे हुए रतर्गर नगरपाली का यह उनके ओपर गरम हो दौलपर जिले के बाड़ी उखंड में जिला पुलिस अदिक्षक के निर्देश नुसार फ्लैग मार्च निकाला गया यह फ्लैग मार्च आगम इत्योहानों को सुगम और शांती प्रिय बनाए रखने के लिए निकाला गया इस दोरान एडिशनल स्पी बचन सिंग मीना बाड़ी उप जिला कलेक्ट राधेश याम मीना तैसलदार गिर्धारी लाल मीना सहितकाई पुलिस अदिकारी मौजूद रहे डीडवाना में राम नवमी के अफसर पर नगर में निकलने वाली शोभायात्रा को लेकर पुलिस और पुछासिन पूरी तरह सतर्क नजर आ रहे हैं इसके लिए उपकरण अधिकारी कार्ति के मीना के दक्षता में ठाना परीसर में सी यल जी और शांती समीती की बैठक आयोजित हुई शांती समीती की बैठक में लोगों नी रविवार को होने जारे आयोजन की सफलता की कामना के साथ शांती, सोहार्द और भाईचारा बनाये रखने का प्रंड दोहराया साथी पिशासन ने फ्लैग मार्श निकाल कर पुलिस और पिशासन की सजक्ता का प्रमार्ण भी दिया बीसीबी जैपूर साउत मृदुल कच्छावा चाक्सो शेत्र के दोरे पर रहे यहां उन्होंने पंचायत समीती सभागार में आगामी त्योहारों के मदे नज़र शांती समीती के सदस्यों और ग्रामिनों की मीटिंग ली इस मीटिंग में शांती समीती सदस्य विबिन राजनितिक और सामाजिक दलों के प्रतिनिदी के अलावा पुलिस पुषाशन के अधिकारियों ने भी इससा लिया इस दोरान डीसी विबिन बिदल कचावा ने कहा कि आगामित योहारों को आपसी सोहार्द और भायचारी के साथ मनाना चाहिए और करोली जैसी घटना की पुन्रावरती नहों इसके लिए पुलिस पुषाशन मुस्तेद है साथी पुलिस की साइबर टीम उब्दरवी तत्वों पर नजर बनाये हुए है जाए वो अन्य श्कानी पुलिसिंग को को सुजाव अपने दिये जिन पर आने वाले समय में शकाराइबर तरिमिह से एक वेधर पुलिसिंग प्रियाज पुलिस पर किया जाएगा जहां तक आने वाले समय में धार्विक्टि वहारों और कारिक्अमों की बात है तो इसमें कोई दोराई नहीं है कि चाक्षू कस्वा जो है वो सामाजिक स्वाहर्थ का एक सदैव से उधारन रहा है और सामाजिक स्वाहर्थ की आपसी भाईचारे की यहां पर एक परंपरा रही है और यहीं परंपरा आगे भी बरकरार रहेगी आगामित योहरों में शान्ती और कानून विवस्ता के मद्दे नजर जिला कलेक्टर कुमारी रेनुक जैपाल और पुलिस अदिक्षक जैयादव ने कस्वे में जुलूस शोबा यात्रा आधी के प्रमुक मार्गों का निरिक्षिन करते हुए फ्लेग मार्च किया फ्लेग मार्च पुराने बस्टैंड से तैसिल रोड होते हुए वापस पुराने बस्टैंड तक निकाला गया वहीं फ्लेग मार्च के जरिये जिला कलेक्टर और पुलिस अदिक्षक ने कानून विवस्ता चाक चौबंध होने की संदेश दिये बीलवडा के गंगापुर कस्बी की चौकी में शांती समीती की बैठक का आयो जनकिया गया पुलिस उप अदिक्षक गोपी चंद मीना ने बताया कि बैठक में आगामी त्योहार अंबीड कर जयनती हनुमान जयनती और ईद को लेकर कस्बे की शांती समीती के सदस्यों से वार्ता की गई पाडमीर जिले के कल्यानपुर शेत्र में नागाना धाम राठोर वंच की कुल देवी नागनीची माता का मंदिर पर कोरोना काल को लेकर दो वर्ष बाद नवरात्री कारिकरम धुंधाम से मनाये जा रहा है नागनीची माता की दर्षन के लिए असंक्य शद्धालूं का सेलाब उमड पड़ा है माई हो मास्टमी पर धार्मिक अनुष्ठानों सहीत यग और विबिन कारिकरम का योजन भी किया गया वहीं विवस्ताव को लेकर कारिकरता सिक्योरिटी गार्ड और पुलिस जवान तैना फिलाल अस बुलिटन में इतना ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए टीपीवी न्यूस नमस्कार